दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल। इस्तकबाल है आप लोगों का गरीब नवाज चैनल पे। दोस्तों, आज हम एक बहुत आम समस्या के बारे में बात करेंगे, जो कि है नज़ला हो गया, जुखाम हो गया, गले में खारिश हो गई, और या फिर छाती में बलगम जम गया, या फिर सर में भारीपन हो गया। ये कहने को तो बहुत छोटी सी समस्या है, लेकिन आजकल चाहे छोटे बच्चे हों या फिर कोई भी स्त्री या पुरुष हो या फिर उम्र दराज व्यक्ति हो, मौसम के हिसाब से या प्रदूषण के हिसाब से या खान पान की वजह से ये आजकल जो है बहुत आम समस्या है। इसमें आपका वात संबंधी रोग हो गया, कफ संबंधी रोग हो गया, जिस तरह के व्यक्तियों को इस तरह की प्रॉब्लम होती है उनको भी नज़ले जुकाम की समस्या हमेशा बनी रहती है। और बहुत से लोग जो है ना वो बहुत एलोपैथी मेडिसिन वगैरह भी करा चुके होते हैं, लेकिन कोई आराम नहीं होता। तो अगर इस तरह की आपको नज़ले, जुखाम, बलगम, खराश की समस्या अगर हमेशा बनी रहती है तो ये जो शरबत नज़ला है इसको आप एक बार लेके देखिए, मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह आपको आराम जरूर होगा। और इसकी जो सबसे खास बात है वो ये है, इसके अंदर आपका विश्वास, क्योंकि ये जो है ना ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी Dawakhana Tibiya कॉलेज का है, जो कि एक सौ साल पुरानी संस्था है। ये वक्फ बोर्ड है जो कि सौ साल पुराना है। तो इसका फार्मूला, इसका तजुर्बा इतना ज्यादा है कि इस दवा के बारे में ज्यादा मुझे कुछ कहने की जरूरत है नहीं। इस पे साफ-साफ लिखा भी हुआ है कि ये जो है, ये देखिए आप देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है cold cattarrh. कटरे का मतलब होता है जो अंदर जुकाम बैठ जाता है, ब्रोंचाइटिस होता है जो कि आपका छाती में बलगम जम जाता है। तो उस तरह की समस्याओं से ही आपको निजात दिलाता है। मैं आपको बहुत जल्दी से वीडियो बहुत छोटी बना के मैं आपको समझा देता हूं, इसमें ज्यादा कुछ बताने को है नहीं। इसका फार्मूला मैं आपको जो है बता देता हूं जल्दी से। इसमें जो है डला हुआ है मवीस, यानी कि इसे मुनक्का कहते हैं, मुनक्का है इसके अंदर, गुले बनस्फा डला हुआ है इसके अंदर, गौजबन डला हुआ है इसके अंदर, इसमें जो है सपिस्तन डला हुआ है, लौक सपिस्तन होता है, इसमें बदियन डला हुआ है, इसमें असुल सोस है, इसमें मुसल्लम है, इसमें अजवाइन है और इसमें चीनी है। तो अगर जो भी कोई व्यक्ति, अगर जिसको यूनानी का थोड़ा सा भी तजुर्बा है, यूनानी की थोड़ी सी भी अगर किसी व्यक्ति ने दवाइयां यूज करी होंगी, तो वह व्यक्ति इस फार्मूले से उसको पता चल गया होगा कि ये जो फार्मूला है नज़ले जुखाम की बेहतरीन दवाइयों के अंदर जो औषधियां डाली जाती हैं वो सारी इसके अंदर डली हुई है।
और इसमें जो है ये बहुत गाढ़ी जो है वो शरबत होता है, सीरा जो है ये बहुत गाढ़ा होता है, आप देख सकते हैं, इसको देखने से ही अंदाजा हो रहा है बहुत गाढ़ा होता है ये। और इसको जो लेने का तरीका है वो ये होता है कि छोटा बच्चा है तो 10 एम एल और बड़ा व्यक्ति है तो 20 एम एल। इसका मतलब है दो बड़े चम्मच, छोटा बच्चा है तो एक चम्मच जो है वो एक कप जो है गर्म पानी लीजिए, उसमें छोटे बच्चे को जो है एक चम्मच मिलाइए और बड़ा व्यक्ति है तो दो चम्मच से लेके तीन चम्मच तक मिला के वो व्यक्ति दिन में तीन बार ले सकता है, खाना खाने से एक घंटा पहले या खाना खाने के एक घंटे के बाद। बच्चे अगर गर्म पानी में ना लेना चाहे तो उनको जो है सीधे तौर पे चम्मच से भी दिया जा सकता है और ऊपर से दो घूंट गर्म पानी पिला दिया जाए। तो इसको अगर आप लगातार भी लेते रहेंगे तो जिन व्यक्तियों को सर्दी जुकाम की रिकरेंस यानी कि पुनरावृत्ति की समस्या रहती है, जल्दी जल्दी होता रहता है, उनको जल्दी से सर्दी और जुकाम नहीं होगा और जिन व्यक्तियों को है उनका हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। और इसे आप कंटिन्यू लेते रहेंगे तो जो मौसम वगैरह में जो परिवर्तन होता है उसकी वजह से जो समस्याएं होती हैं, गले की समस्या, सर में भारीपन, वो भी आपको नहीं होगा। और बाकी जो है इसमें जो है वो जानकारी दे रखी होती है, लेने की जो विधि है वो आप देख सकते हैं। इस तरह का इसमें इंफॉर्मेशन बुकलेट निकलती है, उसमें लेने की विधि भी दे रखी है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको आज की ये जानकारी अच्छी लगी होगी। और ये जो मैंने सब्जेक्ट उठाया है आज का, ये कहने को तो एक बहुत आम सब्जेक्ट है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग हैं जो इस समस्या से परेशान रहते हैं, बच्चों को लेके और या फिर उम्र दराज व्यक्ति हैं, इन समस्या से काफ़ी परेशान रहते हैं। तो अपना ध्यान रखिए सेहत का और इस शरबत नज़ला को एक बार लेके ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको आज की हमारी ये इन्फॉर्मेशन, ये जानकारी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों, रिश्तेदारों या फिर जिस भी व्यक्ति को इस तरह की परेशानी है उसके साथ आप शेयर कर सकते हैं। इसकी कीमत भी कुछ खास नहीं है। ये जो मैंने बॉटल दिखाई है ये एक सौ पच्चीस एम एल वाली है, लेकिन मैं अपनी तरफ से जो है वो रिकमेंड करता हूँ कि लगभग 200 एम एल की बॉटल जो है लगभग सौ रुपये तक में आ जाती है। वो लेना ज़्यादा ठीक रहता है क्योंकि इसकी जो खुराक है वो लगभग हफ्ते से 10 दिन जो है मिनिमम चलानी पड़ती है। तो 200 एम एल की जो बॉटल है वो हफ्ते 10 दिन चल जाती है, तब जाके ठीक सा जो है वो कोर्स हो जाता है। तो सौ रुपये के अंदर अंदर आ जाती है। और ये इतनी पुरानी जो है वक्फ बोर्ड है, ये इसकी दवा जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की आपको पूरे हिंदुस्तान में बहुत आसानी से मिल जाएगी। और अगर फिर भी कोई परेशानी हो तो नीचे बुकिंग का लिंक दे दिया गया है। तो दोस्तों अभी के लिए खुदा हाफिज, शब खैर।